सपने में तोता खरीदना। दोस्तों, अगर आप यह देखते हैं कि आप सपने में किसी मार्केट में गए हैं और उसी मार्केट से आप किसी तोते को खरीद कर अपने घर लाते हैं, तो दोस्तों समझिए कि आप अपने भविष्य में खूब जमकर खरीदारी करने वाले हैं। सपने में तोता पकड़ना। दोस्तों, अगर आप यह देखते हैं कि आप सपने में जाल बिछाते हैं और उसी जाल के माध्यम से किसी तोते को पकड़ लेते हैं, तो दोस्तों आपको यह समझना चाहिए कि आपके बीच में कोई ऐसा इंसान है जो आपके पीठ पीछे आपका मजाक उड़ाता है। दोस्तों, अगर आप उस तोते को जंगल में पकड़ते हैं तो समझ लीजिए कि वह इंसान जो आपका मजाक उड़ाता है वह आपसे काफ़ी दूर है। अगर आप उस तोते को अपने घर या ऑफिस में पकड़ते हैं तो आपको यह समझना चाहिए कि जो आपका मजाक उड़ाता है और आप उसे नहीं जानते, वह व्यक्ति आपके आसपास ही है। सपने में तोते के अंडा देखना। दोस्तों, अगर आप सपने में देखते हैं कि किसी तोते का अंडा किसी बिल में पड़ा हुआ है, तो दोस्तों इसका अर्थ यह होता है कि आप किसी नए काम को शुरू करने वाले हैं या फिर पहले से आप किसी नए काम को शुरू करने के लिए सोच रहे हैं, तो दोस्तों आपको इसी समय उस काम को शुरू करना चाहिए, क्योंकि इस समय किया गया आपका कार्य सफल होगा। सपने में मरे हुए तोते के बच्चे को देखना। दोस्तों, अगर आप यह सपना देखते हैं तो आप जिस भी काम को उस समय शुरू करने वाले हैं, दोस्तों आपको उस काम की शुरुआत नहीं करनी चाहिए। नहीं तो दोस्तों अगर आप उस समय किसी भी काम की शुरुआत करेंगे, आप उसमें असफल होंगे, आपका बना हुआ काम भी बिगड़ जाएगा। समुद्र में किसी इंसान के पीठ पर बैठे हुए तोते को देखना। दोस्तों, अगर आप यह सपना देखते हैं तो इसका मतलब यह होता है कि बहुत ही जल्द दोस्तों आपकी यात्रा होगी। मतलब कि दोस्तों आपके पास कुछ ऐसे काम आएंगे जिसकी वजह से आपको यात्रा करना पड़ सकता है। सपने में चहकते हुए तोते को देखना। दोस्तों, अगर आप यह सपना देखते हैं तो इसका मतलब यह है कि दोस्तों आप अपने लक्ष्यों पर अपने ध्यान को केंद्रित कीजिए, क्योंकि आपका ध्यान आपके लक्ष्यों के तरफ से भटक रहा है। आप जो भी काम करना चाह रहे हो, आपका जो भी लक्ष्य हो दोस्तों उसे ध्यान पूर्वक कीजिए। दोस्तों, अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको उस काम में जरूर कामयाबी मिलेगी। सपने में तोता को पकड़ना। दोस्तों, अगर आप देखते हैं कि आप सपने में किसी तोता को पकड़ रहे हैं तो इसका अर्थ यह होता है कि कोई व्यक्ति आपको ऐसा सलाह देगा जिसकी वजह से आप परेशान हो सकते हैं। दोस्तों, आपको उसकी बात अच्छी नहीं लगेगी। सपने में तोते को पिंजरे में देखना। दोस्तों, अगर आप ऐसा सपना देखते हैं तो आपको सावधान हो जाना चाहिए, क्योंकि दोस्तों इसका अर्थ यह होता है कि आप किसी के साथ में बातचीत के समय हार सकते हैं या फिर आपकी बदनामी हो सकती है। इसलिए किसी से गपशप करते समय सावधान रहें। सपने में बंद पिंजरे में तोते को देखना। दोस्तों, अगर आप यह सपना देखते हैं तो इसका मतलब यह होता है कि आप वर्तमान समय में संतुष्ट है, मतलब कि आपका समय सही से गुजर रहा है, आपका समय मिलीजुली चल रहा है। दोस्तों, यदि आप बंद पिंजरे में बंदर और तोते को उदास देखते हैं तो दोस्तों इसका मतलब यह होता है कि आप किसी समस्याओं के जाल में उलझे हुए हैं और आप इससे कैसे निकले आपको कुछ भी समझ नहीं आ रहा है। दोस्तों यदि बंद पिंजरे में आप देखते हैं कि आपका तोता भागने के चक्कर में है या फिर आपका तोता काफी परेशान दिख रहा है तो दोस्तों इसका अर्थ यह होता है कि आप अपने परेशानियों से लड़ने में सक्षम नहीं है। आपके सामने जो भी परेशानियां आ रही है आप उससे भागने की कोशिश कर रहे हैं। सपने में घायल तोता को देखना। दोस्तों अगर आप यह सपना देखते हैं तो आपको सतर्क हो जाना चाहिए। दोस्तों इस समय आपको बिल्कुल भी झूठ नहीं बोलना चाहिए, क्योंकि दोस्तों इस समय आपके द्वारा बोला गया झूठ लोगों द्वारा आपके खिलाफ ही भविष्य में इस्तेमाल किया जाएगा और आपको काफी परेशान किया जाएगा और आपको कई मामलों में फंसाया जाएगा। दोस्तों यदि घायल तोते को आप देखते हैं कि वह मर रहा है तो दोस्तों इस सपने का अर्थ यह होता है कि आप अपने परिवार वालों से कभी भी झूठ नहीं बोले, नहीं तो दोस्तों आप किसी बड़े मुसीबत में फंस सकते हो। साथ ही दोस्तों अगर आप किसी ऑफिस या फिर कहीं और जगह यानी कि घर को छोड़ करके तोते को देखते हैं कि वह घायल है और मर रहा है तो दोस्तों इसका मतलब यह होता है कि आपके ऑफिस के कुछ स्टाफ आपके खिलाफ कुछ षड्यंत्र रच रहे हैं जो आपको काफी नुकसान पहुंचा सकता है, इसलिए आपको सतर्क हो जाना चाहिए। दोस्तों यदि आप सपने में यह देखते हैं कि आप कहीं पर जा रहे हो और रास्ते में घायल तोता दिखाई दे रहा है तो दोस्तों यह सपना अच्छा नहीं होता है। दोस्तों इस सपने का मतलब यह होता है कि आप जहां पर भी जा रहे हैं वहां पर आपको बहुत सारी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है, इसलिए दोस्तों आपको काफी सावधानियां उस समय बरतनी होगी। साथ ही अपनी जुबान पर काबू रखकर ही किसी बात को रखनी होगी। सपने में तोते से बात करना। दोस्तों यदि आप देखते हैं कि आप किसी तोते से सपने में बात कर रहे हैं तो दोस्तों यह एक अच्छा सपना होता है। दोस्तों अगर आप उस तोते की बात को याद रख लेते हैं तो और भी अच्छा होता है, क्योंकि दोस्तों तोता सपने के माध्यम से आपको कुछ बताने की कोशिश करता है। सपने में तोते का हमला करना। दोस्तों आप सपने में देखते हैं कि अचानक से कोई तोता आकर आपके ऊपर हमला कर देता है तो आपको सतर्क हो जाना चाहिए, क्योंकि दोस्तों आपके पीठ पीछे कोई व्यक्ति षड्यंत्र रच रहा हो जो आपको काफी नुकसान पहुंचा सकता है। दोस्तों यहां तक कि आपकी वह इंसान जान भी ले सकता है, इसलिए आपको इस समय काफी सावधानियां बरतनी चाहिए। यदि बहुत सारे तोते एकाएक आपके ऊपर हमला करते हैं तो दोस्तों इसका अर्थ यह होता है कि आपके दुश्मन आपके आसपास ही है और आपको कभी भी मार सकते हैं, इसलिए आपको बिल्कुल सचेत हो जाना चाहिए। दोस्तों यदि आप सपने में यह देखते हैं कि बहुत सारे खूबसूरत तोते हैं और आप उन्हें पकड़ने के लिए दौड़ रहे होते हैं, दोस्तों दौड़ते दौड़ते यदि तोता घूम करके अचानक आपके ऊपर ही हमला कर दे तो दोस्तों आपको यह समझ लेना चाहिए कि आपके जो दुश्मन है आपके खिलाफ में कोई जाल बुन रहा है जिसमें आपको फंसाने की कोशिश कर रहा है। और दोस्तों अगर आपने उनके चालों पर ध्यान नहीं दिया तो दोस्तों आप उस जाल में फंस भी सकते हैं।
उनके।
दोस्तों यदि आप सपने में देखते हैं कि आप अपने ऑफिस में बैठे हुए हैं और अचानक से तोता आपके ऊपर हमला कर दे तो दोस्तों आपको आपके बिजनेस से खतरा हो सकता है, आपको आपके नौकरी से खतरा हो सकती है, क्योंकि दोस्तों आपको आपके दुश्मन काफी नुकसान पहुंचाने की कोशिश उस समय कर रहे होते हैं। इसलिए आपको अपने बिजनेस या फिर नौकरी में सावधानियां बरतने की जरूरत होती है। सपने में तोते को हाथ में पकड़े हुए देखना। दोस्तों अगर आप यह सपना देखते हैं कि आप कहीं बैठे हैं या फिर कहीं पर भी है और अपने हाथ में तोता को पकड़ रखे हैं तो दोस्तों इस सपने का अर्थ यह होता है कि आपका जो समय है काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है। मतलब कि दोस्तों आप खूब गपशप मौज मस्ती करेंगे, आपका आगे का जो समय है काफ़ी खुशहाल बीतने वाला है। दोस्तों यदि आप सपने में आकाश में उड़ते हुए तोता को देखते हैं तो दोस्तों इसका मतलब यह होता है कि बहुत सारे लोगों को आपके बारे में बहुत सारी महत्वपूर्ण बातें पता है और आपके पीठ पीछे आपके काफ़ी बुराइयां करेंगे, आपके बारे में नकारात्मक बातें करेंगे जिसके बारे में आपको थोड़ा सा भी भनक नहीं लगने वाला।